प्रदेश की संस्कृती मंत्री उशा ठाकुर ने एक बार फिर विवालित ब्यान दिया है, उन्होंने कहा कि गर्वा पंडाल में आने वाले सभी लोग अपना पहचान पत्र लेकर आए, यह मेरी सला भी है और नसीह भी, पंडाल में कोई भी व्यक्ति अपनी पहचान छिपा करना आए, उशा ठाकुर का कहना है कि गर्वा पंडाल लव जिहाद का एक माध्या मन गए थे, इसलिए गर्वा पंडाल में जो भी आए, वह अपना पहचान पत्र साथ लेकर आए, और संगठन इस बात का ध्यान रखें, आज के समय में सभी गर्वा आयुजग, सतर्क और सजग हैं, यह पहली बार नहीं है कि उशा ठाकुर ने कोई ऐसा बयान दिया हो, इससे पहले भी उन्होंने गर्वा को लेकर कहा था कि जब अल्प संख्यकों को वंदे मातरम गाने में दिक्कत होती है, तो वे साक्षा दुर्गा मा की प्रतीमा के सामने कैसे जा सकते हैं, और वे अपनी मा, बेहन और पतनी को लेकर क्यों नहीं जातें, और लड़किया भी इस बात का ध्यान रखें कि वे बैकलेस और लोवेस ड्रेस ना पहनें, अब नहीं नहीं, अब सब लोग बहुत सजग और सतरक हैं, गर्वे में जो भी आई वो अपना अडिंटी कार्ट स साथ लेकर आए, बगेर पहचान के गर्वों में कोई प्रवेश नहीं कर सकता, यह सलाह भी है, और यह हमारे सब जितने भी संगठन हैं, हमारे सबी लोग जागरुग भी हैं, क्योंकि लव जिहाद का एक बड़ा माध्यम बन चुके थे यह गर्वे, तो यह बहुत अनिव हमारे हो जाता है कि अपनी पहचान छुपा कर ना आए. प्यान आए. आप देख रहे हैं दखल नियूज